फूल खिलते रहे जीवन की रहा में खुसी चमकती रहे आपकी निगाह में हर कदम पर मिले खुसी का बहार आपको मुबारक हो ये नया साल आपको नमस्कार दोस्तों आज की वीडियो हम दिस्क करेंगे एक जनुवरी के गरेंडर पर पर और देखे आज एक जनुवरी 2020 को हम टोटल 10 करेंडर पर चर्चा करेंगे और साथ में के स्पेसर फैक्ट को हम पूरी डीटेल में जानेगे और देखे इस वीडियो के लास्ट में आपसे 5 को शाइब पुछाएंगे तो आपको इन 5 प्रशनों के जवाब भी देने तो शुरू से लास्ट वीडियो में बने र चली स्टार्ट करते हैं आज के करेंडे पर का कुछेगे सभी कोशाम्री के से उत्रों की देखे कल कोशाम्री का पहला प्रस्दागी हाल ही में किस राजि के मुक्यमन्द्री ने कुमाउनी भासा की चार पुस्त के धगोली, हसुली, चुमकी और जुमकी का विमोजन किया ह तो दीखे ये मुख्यमंत्री है आपके उत्राकंड के और इनका नाम है त्रिवेंदर सिंग रावत दूसरा प्रसंदा कि किस राज में अटल किसान मजदूर केंटिन शुरू किया गया है तो दीखे ये राजय आपका हर्याणा है और हर्याणा के जो मुख्यमत्ति है मनोहा लाल खटर इन्हों ने इस अटल किसान मजदूर केंटियूनु को जो है अभी याली में स्टार्ट किया है और तीशरा था कि हाली में नजर नंदी का निदन हो गया वह क्या थे तो दीखे जो आपके नजर नंदी हैं ये एक सामाजी कारे करता थे और इनके बारे में अगर डीटेल जाना है तो आप परसो का वीडियो देखके जो है इनके बारे में डीटेल जालीजे चोथा था कि हाली में काउन रूज के मासकों में चल लही विश्वे रैपिड सतरंज चेंपियंशिप में महिला वर्ल्ड रैपिड चेंपिर बनी है तो दीखे इनका नाम है कोनेरू हमपी और इनका नाम आपको जरूर याद रखना है और इक पांचवधा की ब्रेटें के सेंटर फॉर एकोनोमिक्स एंड बिजनस रिसर्च की रिपोर्ट के अनुसार बारत की सुवर्स तक जर्मनी को पचाड़ कर दुनिया की चौथी सबसे बड़ी अर्थव्योस्ता बन जाएगा और इक इस रिपोर्ट के बारे मैं आपको परसो के वीडियो में बहुत ही डीटल बदा था तो परसो का वीडियो देखके रिवाइज कर लेगा क्योंकि वहाँ पे एक्जाम से रिडियर बहुत सारे फैक्ट है जो की इंपॉर्टेट है आपके एक्जाम के लिए और आज परसो की जनरल मनोज मुकुन नर्वाणे जो है यह भारत के किस करम के सेना अध्यच बने है देखके यह प्रशना को सभी घ्जाम में मिलेगा देखके इस प्रशन का सहीवत रोगा 28 में डिक है तो जो आपके जनरल मनोज मुकुन नर्वाने जी है यह भी हाली में इससे पहले भारती थल सेना के उप सेना धिश की पतपर कारे कर रहे थे और इन्होंने अपने 37 होर्ज के कारेकाल में सेना की पुर्वी कमान का भी नित्रत किया है जो की लगभग 4000 किलोमीटर लंबी है और भारत चीन सीमा का दाइत तो संभालती है तो मनोज मुकुद नर्वाने जी के बारे भी ये डीटिल्स यार रखना है लेकिन यहाँ पे एक खास बात यार रखना है कि ये जो है करम से 28 में आर्मी के चीप बने हैं बारत के ठीक है और जो आपका नवंबर महीने का मन्थली करेंटर पर का पार्ट फू था ये भी अपलोड हो गया है और इसकी लिंक में नीचे डिस्कॉस्में बाक्स में देता रहा हूँ वहाँ पे क्लिक करके पार्ट फू को भी दिख डालिए और पार्ट फू की लिंक तो आले जी डिस्कॉस्में बाक्स में पड़ी है तो पार्ट फू दोनों देखना जरूरी है क्योंकि आपकी जनवरी फरवरी में जितनी में एक्जामिनिसन होंगी ठीक है वो सभी इन में से बहुत सारे प्रस्ण questions उन में पूछे जाेंगे तो इस वीडियो को देख लेजएगा और इसकी पीडिय भी डानोर करेजएगा दूसरा प्रस्ण है कि धानू जात्रा महसो जो है किस राज़ में मनायाता है तो देखे जो आपका धानु जात्रा महसो है ये मनायता आपका ओडिशा राज में और देखे जो आपका ये धानु जात्रा महसो है इसको विश्व का सबसे बड़ा खुला थियेटर मना जाता है और ये जो है भगवान, सिदिक्रिष्ण और उनके मामा कंस की पावराणी कता पर आधारित है और ये उनके मामा राजा कंस के दोना आयुट धनु समाराओं को देखने के लिए क्रिष्ण और बलराम की मतुरा यात्रा के बारे में है जो आपका ये धनु जात्रा है और दिखें जो आपका ये धनु जात्रा ही एक वार्सिक तिवार है जो हर साल ओडिसा में मनायाता है और आपको बता दूँ कि इस वार्सिक तिवार की जो सुरुआ था ये 1947-48 में की गई थी जिसके बास चाहिए स्वतंता का जो है जसन मनाने और बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक बन गया और फिर हर साल मनाया जाने लगा तो धानु जात्रा मौसों के बारे में ये डीटेल्स या रखना है लेकिन एक लाइन में दिबांग मनाया रखेगा कि ये जो है ओडिशा का एक वार्सी कोस्तव है और ये ओडिशा में हर साल मनायाता है और इके ओडिशा राजी की बात करें तो ओडिशा की कैपिटल है भुनिश्वर और ओडिशा के गवर्नर है गनेशी लाजी और ओडिशा के चीफ मिनिस्टर अवर्तवान में नवीन पतनायक और तीसरा प्रशन है कि किस बैको हाली में केंद्रे रिजोर पुलिस भाली यांडि की सी आर पी अप के प्रमुक का अतिरिक्त परभार सौपा गया तो दीके अभी हाली में जूपके RES- irmसवाल है इनको सी आर पी अपके प्रमुक का यानि की चीफ का जो है अतिरिक्त पर ना करते हैं ये 31 दिसम्बर 2019 को रिटायर हुए हैं CRPF के महाने से के पसे ठीक है तो ये पद खाली हो गया था तो उन्होंने सोचा कि यानि की ग्रेब मंतर्याल ने सोचा कि ये पद आप खाली है कि इसको इस पे अपॉइंट किया जाए तो कुछ सारी डीजर से रखना है लेकिन एक लाइन में दिमागे मनागे रखेगा कि जो आपके ITBP के महाने से कहा हैं जिनका नाम है SS देजवाल इनको अभी हाली में केंद्री रिजर्वर पुलिस वर्यानी के CRPF के प्रमोक का भी अतनिक प्रभार समपा गया है और CRPF के बारे में देखिए कुछ यूनिक इंवार्मेंसा ने मेरे पास जो की एक्जाम में बार-बार बुची आती है देखिए जो आपका CRPF है ये भारत के अलामा दुनिया का भी सबसे बड़ा अर्द सैनिक पल है जिसके लगभा के 3.25 लाग से अधिक कर्मचारी है और देखिए CRPF की जो अस्तापना है ये ब्रिटिस सरकार ने वर्स नाइटी थर्टी नाइग में जो है Crown Representative Police यानि की CRP के रूप में की थी और फिर 1949 में जो है स्वतनता के बाद इसका नाम बदल कर CRPF कर दिया गया तो दीखे जितने लोग जो है ये SSC GD वगरे के तयारी करते हैं उनमें ये फैक्ट सारे पूछे गया है SSC GD में NDA में बहुत सारे defense की exam में जो है ये प्रशन पूछा गया है तो ये सारी details या तक ना है और अब हम बात करते हैं CRPF के headquarter की देखे CRPF का headquarter नई दिली में है और CRPF का motto है सेवा और निष्ठा ठीक है भारत के ग्री मंत्रा लेकि अंदरगत काम करता है और वरतमान में भारत के ग्री मंत्री कौन है अमीत साह है और चौथा प्रशन है कि महाराष्ट के नए उप मुख्य मंत्री कौन बने है तो देखे महाराष्ट के जो नए उपमोख्यमंत्री बने है इनका नाम है अजीत पवार और ये चौथी बार जो है उपमोख्यमंत्री बने है महाराष्ट के तो जानते हम कब-कब ये बने देखे जो आपके अजीत पवार है इन्होंने 31 दिसम्बर 2019 को जो है चौथी बार मह तीन दिन का था अब याली में भाजबाक साथ जो है ये C.M. बने थे ठीक है और उसके बाद से गया हुआ है इससे पहले महाराश्ट में 1999 से सन 2014 के दवरां जो है कांग्रेस राश्टी कांग्रेस पार्टी गड़बंदर के जो है 15 सार के कारेकाल में पवार जो है दो बार कु उपमुक्यमंतरी बने थे तो दो बार ये पहले बन चुके हैं और रेसेंटले भी 2019 में ये दो बार उपमुक्यमंतरी बने तो याद रटना है कि महाराश्ट के जो नए उपमुक्यमंतरी बनें का नाम है अजीत पवार और ये कि आज आपका ऑनलाइन उमर का आपको पर दिखे यह बढ़ा है और इक जो आपका करनाटक राज है तो वन इस ती रिपोर्ट दोर उनिस के अनुसार जो आपके करनाटक राज है यहां पर जो है फुल एक हजार पचीस वर किलोमिटर की वन आचादी छेतर में जो है और इस मामले में आंदर प्रदेश दूसरे साथ पर है यहां पर कुल जो है 990 वर किलोमिटर विर्दी हुई है केरल में 830 वर किलोमिटर जो है वन आचादी छेतर में विर्दी हुई है तो यह डीटल से राखना है अगर एक्जाम में पुछा जा कि सबसे अधिक वन आचादी छेतर में विर्दी हुई है तो आपका अंसर क्या होगा करनाटा को का और उसके बाद फिर जो है आंदर प्रदेश में विर्दी हुई और उसको बाद फिर केरल में जो है सबसे अधिक वन आचादी छेतर में विर्दी हुई ठीक है यह डीटल से रखेगा और इकी छेतरफल की दिरिश्टी से बात करें तो एक्जाम में बहुत बाद पुछागा कि भारत में छेतरफल किसाब से देश में सबसे बड़ा वन छेतर की सराज में है तो दीके पृषा का नंबर आता है फिर महाराश्ट का नंबर आता है तो यह क्रम या रखना है और दीका आप पता दू आद गया आपकी वन इस्तिती रिपोर्ट दोरक 19 से डिक है तो यह रिपोर्ट जो हर दो साल बाद जो है जारी की जाती है जिसमें भारत के वनों और वनी छेतर की जानकारी दी जाती है और जो आपका ये वन इस्तिति रिपोर्ट है इससे जुड़े कुछ खास स्पेक्ट है इनको भी आपको नोट कले ना है ये एक्जाम में पुछे आते हैं देखिए वर्ष 1987 से भारती वन इस्तिति रिपोर्ट को दुई वार्षे गुरूप से भारती वन सर्विक्षर के दोरज़ा प्रकासित किया जाता है एक्जाम में ये प्रशन कई बार पुछा गया है कि जो आपकी वन इस्तिति रिपोर्ट है इसको कौन प्रकासित करता है त और देखे आपको वतादूं कि ये जो इस साल रिपोर्ट जारी की गई है ये जो है इस रेणी की सोलवी रिपोर्ट है और इस रिपोर्ट में वन एवं वन संसादनों के आंकलन के लिए भारती दूर सम्वेदी उपग्रैप जिसका नाम है रिसोर्स सेट टू तो इससे प्र बाई सो से अधिक स्थानों से प्राप्त आंकडों का प्रयोग किया गया है और इके आपको दादूं की वर्तमान रिपोर्ट में वनों के प्रकार एवं जैब विद्ता यानि की फॉरेश टाइप एंड बायो डाविश्टी नमक एक नए अध्याय को जड़ा गया है इसके अंतरगत वरिक्षों की प्रजातियों को सोले मुख्य वर्गों में विभाजित करके उनका चैंपियन एवं सेट वर्गी करड़ी ठीक है तो चैंपियन एंड सेट क्लास्पेकिशन के आधार पर जो है आंकलन किया क्या है तो ये जो आपकी वन सेजरी पर दरूनीस है इसस रन थ्रू फाइल्स प्रडाली की सुरुवात की है तो देखे इस रन थ्रू फाइल्स की सुरुवात की है हरियाना की सरकार ने और जो हरियाना के मुख्य मंत्री है मनोहा लाल कटर इन्होंने वियाली में इसको स्टार्ट किया है देखे आपका दादू जो आपकी हरियाना की सरकार है इसके द्वाना केंदेकृत फाइल मुवमेंट और ट्रैकिंग सूचना प्रडाली के माध्यम से रन थू फाइल प्रडाली का जो प्रावधान किया गया है और इस प्रडाली की जो निगरानी है ये स्वैम मुख्यमंद्री मनोहा लाल कटर करेंगे तो ये डीटेल्स याद रखेगा और अब हम बात करें थूरसा हरियाना के बारे में हरियाना की कैपिटल है चंडीगार हरियाना की गवर्नर है सत्य देव नरायन आरे और हरियाना के मुख्यमंद्री का नाम तो पता ही है नाम है मनोहा लाल कटर आयुजीत किया जाएगा और इसमें जो है देश भर के अथलेट पार्टिसिपेट करने के लिए जो है गुवाहाटी आएंगे ठीक है तो ये डीटेल्स याद रखना है और आटों परसने की किस तीधी से रूपे और यूपी आई के इस्तिमाल पर कोई भी अतरित सुलक नहीं लगेगा तो दीखे ये तीथी आपकी है एक जनवरी ठीक है दीखे आपको दादों की हाल ही में वित मंदरी निरमला सीतरा मंदने एक जनवरी दोहर बीस से पचास करोड रूपे से अधिक वार्शी करदाजस वाले ब्यावसायों के लिए मर्चिंट डिसकाउंट रेट यानि की MDR सुलक जो है इसको माप किये जाने की घोश्टा किया है और साथी एक जनवरी दोहर बीस से जो है रूपे क्रेडिट कार्ड और UPI QR कोड के इस्तिमाल से किये किसी भी डिजिटल लेंदेन पर जो है ब्यापारियों या फिर ग्राकों से कोई भी आतिरिक तुसुल का नहीं लिया जाएगा ऐसी घोश्टा की गई है तो ये सारी रिसिया रखना है लेकिन आप एक लाइन में दिमां में बना लीजे कि एक जनवरी 2020 से यानि कि आज से जो है अगर आप रूपे और UPI का इस्तिमाल कर रहे हैं तो इस पे कोई अतिरिक तुसुल जो है पेमिंट करते हुए नहीं देना पड़ेगा आपको और साथ में जो आपके ब्यापारी होंगे उनको भी ठीक है तो ब्यापारी हमसे ही वह सुलता है दो परसेंट दीजिए तीन परसेंट दीजिए अगर कार्ट से पेमिंट कर रहे हैं और इकिन नव परसना आपका है कि हाली में किन दूर संचार कंपनियों की पुनरुत्थान योजना में तेजी लाने के लिए मंत्री समूँ यानि कि आप मिनिस्टर इसको साथ में हम गोम कहते हैं तो इसका गठन किया गया है तो दीखे अब इहाली में जो आपका BSNL और MTNL है ठीक है तो इन दोनों सरकारी दूर संचार कंपनियों की पुनरुत्थान कारेक्रम योजना में तेजी लाने के लिए गोम का गठन किया गया है यानि कि गुरूप आप मिनिस्टर का गठन किया गया है और इसमें कौन-कौन सामिल है ये भी जान लिए देखे जो आपकी सरकारी कंपनियां है BSNL और MTNL तो इनके लिए जो कुल 69,000 करोड के पुनरुक्तान योजना के कारेक्रम में तेजी लाएगा ये जो आपकी गुरूप आप मिनिस्टर से है और इस गोम में यानि कि गुरूप आप मिनिस्टर में यानि कि मंत्री समूँ में जो है भारत के रक्षा मंत्री रादनास सिंग सामिल है आईटी और दूर संचार मंत्री रवी संकर प्रसाद सामिल है ग्री मंत्री अमिसाद सामिल है वित्त मंत्री निर्बला सीता रमर सामिल है वाणीज मंत्री प्यूस गोयल सामिल है और तेल मंत्री धर्मेंदर प्रदान भी सामिल है तेरी की जो आपका CBDT है इसने मार्च चे 2020 तक जो है जो आपका पैन से आधार को लिंक करने का डेट था इसको बढ़ा दिया ठीक है तो मार्च चे 2020 तक अपने आधार को आप पैन से लिंक कर सकते हैं इससे पहली ये डेडलाइन जो है 31 दिसंबर 2019 थी तो अब जो है आधार काट को पैन से लिंक कीजिए कोई दिक्खत नहीं है तो ये थे आपके आज के सभी मातपूर करेंडे फैर और अब हम बात कर लेते हैं आज के सभी कुशन अपरे पे तो आप सभी लुक तैयार हो जाएए कुशन का अंसर देने के लिए कमेंट बॉक्स में तो सबको अंसर देना है देखिए पहला प्रशना आपके लिए है कि किस या फिरकेन भारते की लड़ियों को दसक की सर्वस्रेश्ट विजडन T20 टीम में सामिल किया गया है इसका अंसर बताईए और दूसरा फ्रशना प्रशना पे लिए कि बारत का पहला चीफ आप डेपेस इस्टाप की से चुना गया है इनका नाम तो आपको ज़रूर रियात होना चाहिए नहीं पता है तो कल का वीडियो देखके तुरंट रिवाइस कर डालिए अब इसका अंसर बताईए और तीसरा फ्रशना प्रशना पे लिए कि बारत और बांगलादेश के सीमा सुरक्षा बलो बीएसेब और बीजीबी के बीच में जो है और देखिए ये विक्री मंच पे कौन कौन से काम हों के मतलब किस उद्दिस से को लाचिया गया है ये भी मैंने आपको कल बताया था तो कमेंट बाउस में इस डीटियल को भी आप बताएंगे और पांचों प्रशन आपके लिए कि अंतरिक्ष इस्टेसन में सबसे लंबा समय बिताने वाली महिला अंतरिक्ष यात्री कौन बन गई है इनका नाम बताये और देखे कल के वीडियो में आपको बताया था कि कौन से ऐसे पूरूस अंतरिक्ष जात्री है जुनों ने में अंतरिक्ष मिजवस सबसे लंबा समय बिता था उनका नाम भी आपको कमेंट बाउस में बताना है वहाँ पे क्लिक करके इस सबको जॉइन भी कलेगे ताकि आपको यहां से भी चीयस और करेंड़र के अपडेट मिल दे रहे हैं तो इसी के साथ बहुत बहुत दन्यवाद थैंक्यू एंड हाव नाइश देव